महराष्टाला आणि महराष्टा तिल माज़ा बंदुभगी निना माज़े कोटी खोटी वंदन आज एक भारत स्रेश्ट भारत के वीजन में चत्रपति सिवाज महराज के विचारों का ही प्रतिमिम देखा जार सकता है गुलामी की मानसिक्ता को खत्म कर लोगों को राष्ट्र निर्मान के लिए प्रेरित किया चत्रपति सिवाजी महराजांची पवित्र भूमी असलेल्या महराष्टाला आणी महराष्टा तिल माज़े बंदुभगी निना माज़े कोटी खोटी वंदन आजहादी के अम्रत महोत्सव में चत्रपति सिवाजी महराज का राज्जाविशेख दिवस हम सभी के लिए नई चेतना नई उर्जा लेकर आया है मैं आप सभी को शुप कामनाय देता हूँ चत्रपति सिवाजी महराज का राज्जाविशेख साड़े तीन सो साल पहले के उस कालखन का एक अध्भूत और विशिष्ट अध्याय है इतिहास के उस अध्याय से निकली स्वराज, सूशाशन और सम्रुद्धि की महान गाताएं हमें आज भी प्रेरित करती है राश्ट्र कल्याण और लोक कल्याण उनकी शाशन व्यवस्ता के मूल तत्व रहे मैं च्छत्रपति सिवाजी महराज के चरणों में कोटी-कोटी नमन करता हूँ आज स्वराज की पहली राजधानी राइगड किले के प्रांगण में शांदार आयोजन किया गया है पूरे महराष्ट में आज का दिन महोत्सव के रुप में मनाया जा रहा है पूरे साल भर इस तरह के आयोजन पूरे महराष्ट में होंगे इसके लिए मैं महराष्ट सरकार को भी शुपकामनाय देता हूँ साथियों आज से साड़े तिन सो वर्ष पुर्व जब छत्रपती सिवाजी महराज का राजजापिशेक हुआ था तो उसमें स्वराज की ललकार और राष्ट्रियता की जैजेकार समाही थी उन्होंने हमेशा भारत की एकता और अखंडता को सर्वो पर ही रखा था आज एक भारत स्वरेश्ट भारत के वीजन में छत्रपती सिवाजी महराज के विचारों का ही प्रतिमिम देखा जार सकता है साथियों इतिहास के नायकों से लेकर आज के दौर में नेत्रुत्व पर रिसर्ट करने वाले मैनेजमेंट गुरुवों तक हर युग में किसी भी लीडर का सबसे बड़ा दाई तो होता है कि वो अपने देशवास्यों को मोटिवेटेड और कांफिडेंट रखे आप छत्रपती सिवाजी महाराज के समाएं देश की परिस्थितियों के कलपना कर सकते हैं सेंकडों वर्षों की गुलामी और आक्रमणों ने देश वास्यों से उनका आत्मिश्वास छिल लिया था आक्रमण कारियों के शोशन और गरीवी ने समाज को कमजोर बना दिया था हमारे सांस्कूरती केंद्रों पर हमला करके लोगों का मनोबल तोड़ने की कोशिश की गई ऐसे समाएं में लोगों में आत्म विश्वास जगाना एक कठीन कारिय था लेकिन छत्रपती सिवाजी महाराज ने ना सिर्फ आक्रमन कारियों का मुकाबला किया बल्कि जन मानस में ये विश्वास भी पैदा किया कि स्वयम का राज संभव है उन्होंने गुलामी की मानसिक्ता को खत्म कर लोगों को राष्ट्र निर्मान के लिए प्रेरित किया साथ्यों हमने ये भी देखा है कि इतिहास में कई ऐसे सासक हुए जो अपनी सैन्य ताकत के लिए जाने जाते हैं लेकिन उनकी प्रशासनिक छमता कमजोर थी इसी तरह ऐसे भी कई शासक हुए जो अपनी बहत्रीन सासन व्यवस्ता के लिए जाने गए लेकिन उनका सैन्य नेत्रुत्वा कमजोर था लेकिन छत्रपति सिवाजी महारात का व्यक्तित्व द्भुत्वा उन्होंने स्वराज की भी स्थापना की और सुराज को भी साकार किया वो अपने शावरिय के लिए भी जाने जाते हैं और सुसासन के लिए भी बहुत छोटी उम्रह में उन्होंने कीलों को जीत कर और शत्रुओं को हराकर अपने शैन्य नेत्रुत्व का परिशे दे दिया दूसरी तरफ एक राजा के तौर पर लोग प्रशासन में सुधारों को लागू करके उन्होंने सुषासन का तरीका भी बताया एक तरफ उन्होंने आक्रमन कारियों से अपने राज्य और संस्कृति की रक्षा की तो दूसरी तरफ उन्होंने राष्ट निर्मार का व्यापक वीजन भी सामने रखा अपने वीजन की वजह से ही वो इतिहास के दूसरे नायकों से एक्दम अलग है उन्होंने शासन का लोग कल्यान करी चरित्र लोगों के सामने रखा और उन्हें आत्म सम्मान के साथ जीने का भरोसा दिया इसके साथ ही चत्रपति सिवाजी महाराज ने स्वराच, धर्म, संस्कृति और दरोहरों को ठेश पहुचाने की कोशिश करने वालों को भी संकेत दिया इसे जन जन में द्रण विश्वास पदा हुआ, आत्मन निर्भरता की भावना का संचार हुआ और राष्ट का सम्मान बढ़ा किसान कल्याण हो, महिला ससक्ति करन हो, शासन प्रशासन तक सामान्य मान्वी की पहुच आसान बनाना हो उनके कार्य, उनकी शासन प्रणाली और उनकी नीतियां आज भी उतनी ही प्रासंगीक है साथियों, चत्रपती सिवाजी महराज के व्यक्तित्व के इतने पहलू है, कि किसी ना किसी रूप में उनका जीवन हमें अवश्य प्रभावित करता है उन्होंने भारत के सामुर्थ को पहचान कर, जिस तरह नव सेना का विस्तार किया, अपना प्रभंध कौशल दिखाया, वो आज भी सब को प्रेणा देता है उनके बनाए जलदूर्ग, समंदर के बीश में, तेज लहरों और ज्वार भाटा के थपड़े सहरे के बावजूत, आज भी शान से खड़े हैं उन्हें समुद्र के किनारों से लेकर पहड़ों तक कीले बनवाए और अपने राज्य का विस्तार किया उसकाल में उन्होंने जलब प्रबंदन वाटर बेनेजमेंट से जूड़ी जो व्यवस्ताएं खड़ी की थी वो विश्यसंग्यों को हैरत में डाल देती है यह हमारी सरकार का सवभाग्य है कि छत्रपती सिवाजी महराज से प्रेणा लेकर पिछले वर्ष भारत ने गुलामी के एक निशान से नवसेना को मुक्ति दे दी भारतिय नवसेना के ध्वजपर अंग्रेजी शासन की पहचान को हटा कर सिवाजी महराज से प्रेणी उनकी राज मुद्रा को जगह दी गई है अब यही द्वज नए भारत के आन बान शान बन कर समंदर और आसमान में लहरा रहा है साथियों छत्रपती सिवाजी महराज की वीता विचारधारा और न्याय प्रियता ने कई कई पीडियों को प्रिरित किया है उनकी सहसिक कार्यशैली सामरी काउशल और सांतिपुन राजनितिक प्रणाली आज भी हमारे लिए प्रेन अफ्सरोत है हमें इस बात का गर्व है कि दुनिया के कई देशों में आज भी छत्रपती सिवाजी महराज की नीतियों की चर्चा होती है और उस पर रिसर्च होती है एक मेने पहले ही मौरिशस में छत्रपती सिवाजी महराज के प्रतिमा स्थापित की गई आज आज जी के अमरित काल में छत्रपती सिवाजी महराज के राज्या विशेक के 350 साल पूरे हुने ये अपने आप में एक प्रेनादाई अवसर है इतने वर्ष बाद भी उनके द्वारा स्थापित किये गए मुल्य हमें आगे बढ़ने का मार्ग दिखा रहे हैं इनी मुल्यों के आधार पर हमें अमृत काल की पचीस वर्षों की यात्रा पूरी करनी है यह आत्रा होगी चत्रपती सिवाजी महराज के सपनों का भारत बनाने की यह आत्रा होगी स्वराज सुसासांड और आत्मंदर वर्ता की यह आत्रा होगी विक्सित भारत की पुना एकदा आपल्या सर्वाना तिन सो पचास्व्या सिवराज्या विशेक सोल्या निमित्त खूप खूप सुबेच्छा जय हिन भारत माता की जय कर दूप सुबों ज कर दो हूं